नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों बात करने वाले हैं UPPCL-TG2 Exam Date के बारे में। भाई इसका जो एग्ज़ाम है इसको लेकर बहुत से छात्र छात्राओं के मन में अलग अलग ख्याल आ रहे हैं कि भाई इसका जो एग्ज़ाम है कब तक हो सकता है, नहीं हो सकता है। तो जो भी चीज़ें हैं विस्तार पूर्वक से बताएंगे, आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। और साथ ही साथ आपको बताएंगे कि इस एग्ज़ाम में सिलेबस कौन कौन से रहने वाले हैं, नेगेटिव मार्किंग का जो प्रावधान है दोस्तों कितना है, तो जो भी चीज़ें हैं विस्तार पूर्वक से बताया जाएगा। आप जो है वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है, और चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो भाई अगर हम बात करें इसके एग्ज़ाम डेट को लेकर, तो भाई देखिए सारी चीज़ों को एनालिसिस करने के बाद दोस्तों इतना पता चला है कि इसका जो एग्ज़ाम है टी जी टू का, UPPCL-TG2 का जो एग्ज़ाम है दोस्तों, यह आपका सितंबर में होने की पूरी पूरी संभावनाएं जताई जा रही है। जी हाँ दोस्तों, आपका जो एग्ज़ाम है सितंबर में होने की पूरी पूरी संभावना है, इसके पहले नहीं होगा दोस्तों। आप देख लीजिएगा, अगर आपको लगता है कि सर इसका जो एग्ज़ाम है अगस्त में हो सकता है या फिर अक्टूबर में हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, ठीक है, अगस्त और अक्टूबर में नहीं होगा। इसका जो एग्ज़ाम है सितंबर में आपको देखने को मिल जाएगा। आइए बात कर लेते हैं भाई कि कौन-कौन सा सिलेबस रहने वाला है, ठीक है। तो आइए इसके बारे में भी आपको थोड़ी सी जानकारियाँ दे देते हैं। भाई अगर हम बात करें इसके सिलेबस की, भाई अगर हम बात करें पार्ट ए की, तो भैया कंप्यूटर से आपके सवाल पूछे जाएंगे, ठीक है। पार्ट ए में कंप्यूटर से आपके सवाल पूछे जाएंगे। और पार्ट बी की बात करें तो भैया टेक्निकल इलेक्ट्रिकल से सवाल आपको देखने को मिलेंगे। अगर पार्ट ए की बात करें तो डेढ़ सौ प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है, जिसमें से आपको बीस प्रश्न किसी भी हालत में सही करने हैं, तभी आप पेपर टू के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन है। और भाई अगर आप पेपर टू के लिए क्वालिफाइड होते हैं तो आपको इसके साथ साथ रीजनिंग से भी सवाल देखने को मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, रीजनिंग जीके से सवाल देखने को मिलेंगे। और टेंथ लेवल का आपका हिंदी रहने वाला है, ठीक, ठीक है। और उसके बाद जो है टेंथ लेवल का आपका इंग्लिश भी रहने वाला है। भाई अगर हम बात करें टेक्निकल इलेक्ट्रिकल से तो भैया डेढ़ सौ प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे उसमें। और रीजनिंग की बात करें तो भैया बीस प्रश्न, और हिंदी की बात करें तो पंद्रह, और वहीं बात करें अगर इंग्लिश की तो पंद्रह प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों, डेढ़ सौ प्रश्न आपके हो जाएंगे टेक्निकल इलेक्ट्रिकल से, ठीक है। बीस, पंद्रह, पंद्रह ये हो जाएंगे आपके रीजनिंग, हिंदी और इंग्लिश से। तो भाई कुछ इस प्रकार, तो भाई कुछ इस प्रकार से प्रश्न आपके पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, ठीक है। तो आप तैयारी शुरू कर दीजिए दोस्तों, अगर आपने अभी तक तैयारी नहीं शुरू किया है तो तैयारी शुरू कर दीजिए, एग्ज़ाम बहुत ही जल्द आपका होने वाला है। भाई अगर हम बात करें निगेटिव मार्किंग की, तो भाई देखिए ऐसा है कि जो आपके प्रश्न पूछे जाएंगे प्रत्येक प्रश्न आपके एक मार्क्स के रहने वाले हैं, ठीक है। एक मार्क्स का आपका प्रश्न रहने वाला है प्रत्येक प्रश्न, ठीक। और एक बटा चार भाग का निगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान इसमें रखा गया है। तो भाई इस चीज़ों को आप मत भूलिएगा। कुछ इस तरीके की जानकारियां हैं आपके लिए, तो आप तैयारी करते रहिए दोस्तों, एग्जाम आपका बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा। वीडियो को आप लाइक कर दीजिए मेरे भाई, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसका जैसे भी कोई अपडेट्स आता है तो हम आपको अपने चैनल के माध्यम से बता देंगे, ठीक है, वीडियो बना के प्रोवाइड कर देंगे दोस्तों। ऐसे में चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिए। उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।